Good afternoon to all of you. आप कैसे हैं सभी? आशा है कि आप बहुत बढ़िया होंगे। सभी को राधे राधे। मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और आप लोगों के लिए आज लेके हाजिर हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट और वैल्यूबल सी क्लास। मेरे प्यारे दोस्तों, यकीन मानिएगा ये क्लास, ये सेशन आपके लिए बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए। उनमें से स्पेशली जब आप रेलवे एग्जाम को देने जा रहे होंगे और उसमें ग्रेड वन एग्जाम में जो ट्वेंटी मार्क्स का कंप्यूटर है, अगर आप शिद्दत से पढ़ते हैं, रेगुलर क्लासेस को फॉलो करते हैं, तो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी लेने की जिम्मेदारी जो है ना आप या आपको दिलवाने की जिम्मेदारी हमारी बन जाएगी। तो आप लोगों को बस हर रोज़ दोपहर तीन बजे से चार बजे तक ये सेशन है वो रोज़ ज़रूर ज्वाइन करना है। डेली टाइमिंग इसकी तीन से चार होगी। क्लासेस के लिंक या क्लासेस के पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिला करेंगे। सुनील सर टेक्स्ट बुक नाम का टेलीग्राम हैंडल है, इसको सभी बच्चे जरूर ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे क्लासेस के लिंक पंद्रह मिनट पहले और के साथ साथ आप लोगों को जो है ना वहाँ पे क्लासेस का डेली जो पढ़ाऊंगा उसका पीडीएफ जो भी आपके प्रैक्टिस सेशन होंगे वो आपको मिल जाया करेंगे। हर एक क्वेश्चन की तह तक हम लोग जाएंगे, पूरा डिटेल से हम पढ़ेंगे। अगर आप लोग मुझसे ही कंप्लीट थ्योरी पढ़ना चाहते हो तो ग्रेड वन के लिए दोपहर बारह से लेकर डेढ़ बजे तक क्लास होती है, लाइव मास्टर क्लास होती है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। प्रॉपर बैच ज्वाइन करने के लिए ऑफिशियली वेबसाइट पे आइएगा, Supercoaching पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे आप लोग जो है ना जिस भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उस एग्जाम को जो है ना आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। उस एग्जाम को सिलेक्ट करिएगा और Coupon Code आप लोग लगा सकते हैं। क्या आप लोग एग्जाम Coupon Code लगाएंगे SUNILB। इस कोड को लगाने से आप लोगों को on the spot heavy discount मिलेगा। जस्ट लाइक ये आपका RRB technician grade 1 का बैच है, इस पे आइएगा आप लोग, अप्लाई करिएगा। अप्लाई करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पे कोड लगाना है S U N I L Sunil B, apply करो और ये डिस्काउंट ऑन द स्पॉट आपके पास अवेल हो जाएगा, ठीक है। सो चलिए दोस्तों आज के इस बड़े बढ़िया वाले सेशन की शुरुआत करते हैं जिसमें हम लोग एक एक चीज़ को बड़ा बारीकी से समझने की कोशिश करते हैं अच्छे से। और सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर जो अवेलेबल है वो है ये वाला, देखिएगा। M S Word is an example of, M S Word जो है ना वो किसका एक एग्जाम्पल है बताइएगा। एम एस वर्ड किसका एग्जाम्पल है? ऑपरेटिंग सिस्टम है, प्रोसेसिंग डिवाइस है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है या एन इनपुट डिवाइस है। तो इसका कौन सा ठीक आंसर रहेगा हमारे पास में? तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो सही आंसर आपके पास में रहेगा वो, वो रहने वाला है आपके पास में क्या, ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है ना हमारा वो बिल्कुल परफेक्ट है। गुड आफ्टरनून अमन, आप एक बार इस सेशन को सभी बच्चे शेयर जरूर कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा प्लीज।
एमएस वर्ड एग्जाम्पल किसका? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का है। एक तो बात ये याद रखना। सेकंड बात याद रखना कि एमएस वर्ड जो है ना हमारा एमएस वर्ड ये एक टाइप का और भी सॉफ्टवेयर होता है। इस सॉफ्टवेयर को आप लोग कहा करते हैं क्या? <clears throat> इस सॉफ्टवेयर को आप लोग कहा करते हैं एमएस वर्ड को क्या? <clears throat> वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर के नाम से भी जाना करते हैं इसको हम लोग, ठीक है ना। इसको हम लोग जाना करते हैं किस नाम से? Word processing software. Word processing software के नाम से इसको हम लोग जाना करते हैं, वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। अब ये वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर क्या होता है सर? वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जिनके अंदर आप लोग एमएस वर्ड, जैसे वर्ड में डॉक्यूमेंटेशन में डॉक्यूमेंट वगैरह कुछ लिखते हैं ना, ऐसे ऐसे एमएस वर्ड जैसे और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। लाइक लाइक आपको पता हो तो नोटपैड जो है ना, नोटपैड, नोटपैड भी वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर का एक पार्ट है आपका। इसके अलावा आपके पास में वर्डपैड की बात करता हूं मैं, वर्डपैड भी आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा आपके पास में जो है ना नोटपैड है, वर्डपैड है, और आपके पास में सॉफ्टवेयर कौन सा आता है? <clears throat> और आपके पास में आता है के राइट आता है, के राइट, के राइट भी एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। एक आपके पास में आता है एप्पल वर्ड, एप्पल वर्ड भी एक आपका वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा आपके पास में एप्पल वर्ड के बाद में एक सॉफ्टवेयर आता है, नोटपैड आ गया, वर्ड पैड आ गया, के राइट आ गया, एप्पल वर्ड आ गया। एक आता है लिब्रे ऑफिस, ठीक है ना, एक आता है लिब्रे ऑफिस, लिब्रे ऑफिस जो है ना ये भी एक आपका वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। एक आपके पास में आता है लोटस वर्ड, ये भी आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। पेज मेकर, पेज मेकर भी इसी का ही एक पार्ट है, पेज मेकर। पेज मेकर के अलावा आपके पास में एक सॉफ्टवेयर होता है आ, कौन सा, पेज मेकर के बाद में, इतना जूम क्यों हो गया, हम्म, पेज मेकर के बाद में मार्कर कहाँ गया भाई, हम्म, पेज मेकर के बाद में आता है गूगल, गूगल प्रो, एक आता है गूगल डॉक्स, ठीक है ना, गूगल डॉक्स। ये सारे के सारे क्या हैं आपके, ये सारे के सारे जो है ना ये वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। Open office writer, open office writer, open office writer, ठीक है ना। एक वर्ड 365 भी होता है, वर्ड 365। एक होता है आपका वर्ड स्टार होता है, एक वर्ड स्टार। एक होता है आपके पास में वर्ड परफेक्ट होता है, वर्ड परफेक्ट, वर्ड परफेक्ट। ये सब के सब क्या है आपके, ये सब के सब आपके वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। आपसे पेपर में पूछा जा सकता है ऐसा सवाल कि इनमें से कौन सा वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, तो आपको जवाब में देना होगा वर्ड पैड है या के राइट है, एप्पल वर्ड है, ये सारे मतलब इस तरीके से कोई भी ऑप्शन में आए आप जवाब दे देना। एंड ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो होते ही हैं आपके, राइट। अगला सवाल आपके पास में आता है कौन सा कि what was the name of the first magazine on computer. Computer के ऊपर सबसे पहली बार जो मैगजीन आई थी, पहली बार जो पत्रिका आई थी ना, उसका क्या नाम है आपका। तो कंप्यूटर के ऊपर जो सबसे पहली मैगजीन आई थी उसका नाम है computer and automation. Computer and automation ये पहली मैगजीन आई थी कंप्यूटर के ऊपर। <clears throat> What is the commonly what is the commonly used unit for measuring the speed of transmission? Transmission की स्पीड जो है ना वो हम लोग किस में मेजर किया करते हैं ये बताना आप लोग। कंप्यूटर में जो ट्रांसमिशन की स्पीड होती है वो किस में मेजर करते हैं? आप सभी के सभी बच्चे जो है ना साथ के साथ में पैरेलली आंसर जरूर करते रहिएगा, जिससे आप लोगों को चीजें जो है वो याद होती रहें। आप इसका आंसर जरूर करिएगा जी। इसका ठीक आंसर होगा बिट्स पर सेकंड। एक्चुअली जब भी बात ट्रांसमिशन की करी जा रही है यानी कि इंटरनेट की स्पीड की बात की जा रही है, ठीक है, इंटरनेट के ऊपर आप बात कर रहे हो ना, इंटरनेट पर, इंटरनेट पर जो स्पीड होती है हमारे पास में वो, वो हम लोग किस में मेजर करते हैं, वो मेजर करते हैं हम लोग बीपीएस में। बीपीएस का मतलब हमारे पास में क्या आएगा, बीपीएस का मतलब हमारे पास में आएगा बिट्स पर सेकेंड आएगी आपके पास में, ठीक है ना। बीपीएस का मतलब आएगा बिट्स पर सेकेंड, ठीक है ना। बीपीएस का मतलब होगा जी बिट्स पर सेकंड होगा आपका, बिट्स पर सेकंड। ये इंटरनेट की स्पीड है। अच्छा, कभी आपको राधे राधे बेटा, कभी एक सवाल आपसे और भी पूछा जाता है कि आप ना ये स्मॉल और कैपिटल लेटर में भी कंफ्यूज करवाता है। जैसे कभी आपका आगे लिख दे एमबीपीएस लिख दे और कभी आपके आगे एमबीपीएस ये लिख दे, तो इन दोनों में क्या फर्क होगा सर? इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है सर? देखो एमबीपीएस अगर स्मॉल लेटर में लिखा है ना तो इसका मतलब समझ लेना मेगा बिट पर सेकंड होगा ये, ठीक है ना, इसका मतलब होगा मेगा बिट पर सेकंड होगा। और अगर ये कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है ना तो इसका मतलब समझ लेना मेगा बाइट पर सेकंड होगा ये, ठीक है ना, मेगा बाइट पर सेकंड होगा। स्मॉल लेटर में लिखा होगा तो mega bit per second, capital letter में लिखा होगा तो मेगा बाइट पर सेकंड। इंटरनेट की स्पीड अगर पूछी है तो तो बीपीएस में कह दिया, कंप्यूटर की स्पीड अगर पूछी है तो किसमें होगी आपकी? अगर कंप्यूटर की स्पीड, अरे भाई ये हो क्या रहा है, ठीक है ना, अगर कंप्यूटर की स्पीड पूछी है आप लोगों से, कंप्यूटर स्पीड, तो कंप्यूटर की स्पीड जो है ना वो आपकी होती है किसमें, हर्ट्ज में मेजर करते हैं, हर्ट्ज में, hertz H E R T Z, hertz में। और नाउ ए डेज किस में मेजर की जाती है, नाउ ए डेज तो आज के टाइम पे हम लोग यूज कर रहे हैं किसमें, मेगा हर्ट्ज में, सॉरी मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज। आज के टाइम में तो बल्कि गीगा हर्ट्ज में मेजर कर रहे हैं हम लोग, पहली प्रेफरेंस यही होनी चाहिए। आज के टाइम में हम लोग गीगा हर्ट्ज में जो है ना वो मेजर कर रहे हैं डियर, ये याद रखना। अच्छा एक बात याद रखना, गीगा हर्ट्ज में मेजर तो कर रहे हैं हम लोग, लेकिन एक बात याद रखना आप लोग कि आज के टाइम में एग्जैक्ट गीगा हर्ट्ज में कितनी स्पीड है, तो एग्जैक्ट स्पीड कितनी है आपकी 2.8 गीगा हर्ट्ज से लेके और 4 गीगा हर्ट्ज तक जो है ना आज के टाइम में आपकी कंप्यूटर या आपके डिवाइसेस की स्पीड होती है। ये ये बहुत ज़रूरी है, याद कर लेना इसको, ज़रूरी सवालों में से एक सवाल बन सकता है ये भी।
नेक्स्ट है कि which part of computer is used for calculating and comparing. गणना और तुलना करने के लिए कंप्यूटर के किस भाग का उपयोग किया जाता है? आ, गणना और तुलना करने के लिए फॉर कैलकुलेटिंग एंड कंप्यूटिंग के लिए ए एल यू यूज करते हैं, कंट्रोल यूनिट यूज करते हैं, या डिस्क यूनिट यूज करते हैं, या मोडेम यूज करते हैं हम लोग। गुड इवनिंग भाई। तो इस सवाल का ठीक आंसर क्या है हमारा? तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही आंसर हमारे पास में रहेगा A L U, A L U यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के नाम से इसको हम लोग जाना करते हैं। हमारा जो सीपीयू है, सीपीयू के अंदर तीन चीजें होती है। एक होता है आपके पास में ए एल यू होता है, दूसरा आपके पास में होता है एम यू होता है, और तीसरा जो होता है इसके अंदर वो होता है सी यू होता है। ए एल यू का मतलब क्या है सर? ए एल यू का मतलब होता है जी आपके पास में अर्थमेटिक, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है ना, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के नाम से जानते हैं हम लोग ए एल यू को। इसी का काम होता है आपका गुणा प्लस है, माइनस है, या गुणा है, भाग है, ठीक है ना, ये सारे काम जो है ना greater than, less than, equal to, not equal to, ये सारे काम जो है ना वो कौन करता है, वो ए एल यू करता है आपका। एम यू का मतलब क्या होता है सर? एम यू का मतलब होता है जी आपके आगे मेमोरी यूनिट होती है। ये एम यू मतलब मेमोरी यूनिट है। और मेमोरी यूनिट का मतलब क्या है सर? मेमोरी यूनिट का मतलब ये आता है आपका कि इसके अंदर जो है ना आपकी एक मेमोरी है जिसका नाम है आपका रजिस्टर मेमोरी। और रजिस्टर मेमोरी जो है ना ये कंप्यूटर के अंदर एक्चुअली ये फास्टेस्ट मेमोरी होती है, इसको याद रखना आप लोग, ये कंप्यूटर की फास्टेस्ट मेमोरी है। ओवरऑल सबसे तेज मेमोरी आपसे पूछ ले तो आप रजिस्टर मेमोरी ही कहेंगे। और सी यू का मतलब क्या है सर? सी यू का मतलब होता है जी आपके आगे कंट्रोल यूनिट होता है जो आपके कंप्यूटर में टाइमिंग सिग्नल को कंट्रोल करता है ना, उसको आप लोग कंट्रोल यूनिट के नाम से जाना करते हैं। अगला सवाल क्या है कि USB is which type of storage device. USB जो है ना वो कौन से टाइप का स्टोरेज डिवाइस है बताओ। टर्सरी है, सेकेंडरी है, प्राइमरी है या ऑक्सिलरी है? यूएसबी किस प्रकार का स्टोरेज डिवाइस है? दो तीन चीजें हैं जो आपको यहाँ पे समझने की हो सकती है। यूएसबी एक प्रकार का सेकेंडरी मेमोरी में आता है, ध्यान रखना आप लोग। यूएसबी है सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी में भी ये, ये फ्लैश मेमोरी का पार्ट है आपका, फ्लैश मेमोरी। और फ्लैश मेमोरी का जो डेटा है वो इरेज किया जा सकता है वाया वोल्टेज, ठीक है ना, वोल्टेज के थ्रू आपका डेटा इरेज किया जा सकता है। फ्लैश मेमोरी के अंदर आता है सेकेंडरी मेमोरी या पेन ड्राइव कह लो। अच्छा, यूएसबी क्या है फिर सर? यूएसबी एक पोर्ट है। यूएसबी क्या है? यूएसबी एक पोर्ट का नाम है, ये एक पोर्ट होता है आपका। पोर्ट क्या होता है? पोर्ट जो है ना जिससे पेरिफेरल डिवाइस कनेक्ट होते हैं आपके, ठीक है ना, जिससे कनेक्ट होते हैं आपके क्या, पेरिफेरल डिवाइस। इससे पेरिफेरल डिवाइसेस जो है ना आपके वो कनेक्ट होते हैं, ये ध्यान रखना आप लोग, जिससे पेरिफेरल डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं। नाउ पेरिफेरल डिवाइस क्या होते हैं? जो मेन हार्डवेयर का पार्ट नहीं होते उनको पेरिफेरल कहा करते हैं हम लोग, ठीक है ना, जो मेन हार्डवेयर का हिस्सा ना होते हैं आपके, जो मेन हार्डवेयर, जो मेन हार्डवेयर जो है, मेन हार्डवेयर का पार्ट नहीं होते हैं ना, उनको हम लोग पेरिफेरल्स के नाम से जानते हैं।
राइट। इसके बाद में यूएसबी की मैं बात करता हूं तो यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है? यूएसबी का फुल फॉर्म है universal, universal serial bus. Universal serial bus के नाम से इसको हम लोग जाना करते हैं, यूनिवर्सल सीरियल बस। अच्छा, कब आया था सर ये? ये आया था 1996 में। 1996 में इसको कौन लेके आए थे सर? इसको लेके आए थे अजय भट्ट, ठीक है ना, अजय भट्ट इसको लेके आए थे यूएसबी को, ये भी याद रखना। इसके बाद में यूएसबी जो है आपका अजय भट्ट लेके आए थे 1996 के अंदर। और, और अगली बात इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें कई सारे कलर हैं, लाइक यूएसबी 1.0 ये आता है व्हाइट कलर का और सबसे स्लो स्पीड होती है इसकी, व्हाइट कलर का है। उसके बाद में यूएसबी 2.0 है, ये किस कलर का होता है सर? ये होता है ब्लैक कलर का होता है। इसके बाद में यूएसबी 3.0 है, ये किस कलर का होता है सर आपका? यूएसबी 1.0 व्हाइट है, 2.0 ब्लैक है, 3.0 होता है ब्लू कलर का होता है आपका। इसके बाद में आता है आपका यूएसबी 3.1 होता है, ये किस कलर का होता है सर? ये होता है टील ब्लू कलर का होता है आपका। इसके बाद में आता है यूएसबी 3.2 होता है, ये किस कलर का आता है? रेड कलर का। इनमें सब में फर्क क्या है? इन सब में फर्क है स्पीड का। यहाँ स्पीड ट्रांसमिशन जो होता है ना वो केबी में होता है, इसके बाद में यहाँ स्पीड एमबी में ट्रांसमिट होता है, यहाँ पे इसके बाद में एमबी के बाद में जीबी आ गया, फिर कुछ और जीबी, और लास्ट में यहाँ पे 20 जीबी से ज़्यादा का डेटा ट्रांसमिट होता है। रेड सबसे फास्ट होता है। अच्छा, एक बात और बताता हूँ मैं तुम्हें, इसमें एक यूएसबी येलो भी आता है आपका, ठीक है ना, यूएसबी येलो, यूएसबी येलो या ऑरेंज भी आता है आपका, येलो या ऑरेंज। ये डेटा ट्रांसमिट नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ चार्जिंग के लिए होता है। जैसे तुम कभी किसी वॉल्वो बस में बैठना या इवन गाड़ी कार के अंदर भी एक यूएसबी पोर्ट होता है, टाइप ए वाला होता है ये। इसमें भी दो टाइप होते हैं वैसे, एक होता है आपका यूएसबी टाइप ए होता है, इसमें 4 पिन होती है, एक होता है यूएसबी टाइप सी होता है, इसमें 24 पिन होती है। ये दोनों याद कर लेना चाहिए आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि blanks is processed in information by computer processor. Computer processor द्वारा सूचना में संसाधित किया जा सकता है। आ, क्या है ये? नंबर है, प्रोसेसर है, इनपुट है या डेटा है? एक्चुअली आप लोग जब भी कभी कोई चेंजेस करेंगे ना तो डेटा में ही करेंगे। क्यों? एक डायग्राम देखो, मान लेते हैं कि ये हमारे पास में है इनपुट है, ये इनपुट डिवाइस है मेरे पास में। ये मान लीजिएगा मेरे पास में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मेरे पास में सीपीयू है, और इस जगह पे क्या है सर, इस जगह पे जो है ना वो है आउटपुट डिवाइस लगाया मैंने यहाँ पे, ये आउटपुट लगा दिया। अब इनपुट मैंने दिया सीपीयू को, सीपीयू ने प्रोसेस करके आउटपुट देना है यहाँ पे। पर सवाल तो ये आता है कि व्हाट इज इनपुट, इनपुट होता क्या है, सवाल तो ये है ना एक्चुअली, इनपुट क्या होता है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम पर्सपेक्टिव अगर देखा जाए तो व्हाट इज इनपुट, इनपुट होता क्या है, तो इसका जवाब ये रहेगा रो डेटा, रो डेटा रो डेटा प्लस में इंस्ट्रक्शन, ठीक है ना, रो डेटा प्लस में इंस्ट्रक्शन जो है ना उसको आप लोग इनपुट कहा करते हैं, ध्यान रखना। रो डेटा प्लस में इंस्ट्रक्शन जो होती है ना उसको आप लोग इनपुट के नाम से जाना करते हैं। रो डेटा का मतलब क्या है सर? रो डेटा का मतलब जिसके या तो बहुत सारे मतलब निकले या जिसका कोई भी मतलब ना निकले, उसको रो डेटा कहते हैं आप। जैसे जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पे थ्री लिख दिया, तीन। आप तीन के लिए आपके मीनिंग बहुत सारे होंगे या अकेले तीन का कोई मतलब नहीं है। आपने कहा तीन पेन है, मैं कहूँगा तीन कैमरा। आप कहेंगे तीन बस है, मैं कहूँगा तीन ट्रेन। आप कहेंगे तीन प्लेन है, मैं कहूँगा तीन स्कूटर है। आप कहेंगे तीन घर है, मैं कहूँगा तीन रिक्शा है। ये एंडलेस कन्वर्सेशन स्टार्ट हो गई है, जो कभी ना खत्म होने वाली बात स्टार्ट होगी, क्योंकि इसके कोई मतलब नहीं है। लाखों मतलब तीन के निकल जाएंगे और ऐसे देखा जाए तो कोई मतलब नहीं है। मैं आपके घर आया और मैंने आपके घर आके कहा एक, क्या एक, एक गिलास पानी दे दो, ये तो चलो चलता है, पर एक ऐसा तो कोई लॉजिक नहीं है। इसके लिए फिर हम इसके साथ में इंस्ट्रक्शन मिलाते हैं, मतलब तीन प्लस दो कर दिया हमने। अब दो भी क्या है, एक इनपुट आपका रो डेटा है और तीन भी रो डेटा पर प्लस इंस्ट्रक्शन है, इसको प्रॉपर इनपुट कहा करते हैं हम लोग। और इसको समझाने के लिए हम दिया करते हैं किसको, हम देते हैं सीपीयू को। सीपीयू को सीधी बात समझ में नहीं आती, सीपीयू को केवल वो बात समझ में आती है जो जीरो वन वाली होती है, आई मीन बाइनरी फॉर्मेट जो है ना वही समझ में आता है। और बाइनरी फॉर्मेट अगर समझ में आता है सीपीयू को तो बाइनरी फॉर्मेट में यहाँ पे क्या होता है सर, इस जगह पे आपके पास में होता है एनकोडर, एक लगा होता है आपका एनकोडर। और एनकोडर जो काम करता है ना उसको कहा करते हो आप लोग एनकोडिंग के नाम से जानते हो, एनकोडिंग के नाम से, मतलब उसको जीरो वन की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। सीपीयू ने प्रोसेस किया और प्रोसेस करने के बाद में यहाँ पे लगा होगा डिकोडर लगा होगा। डिकोडर का काम क्या होगा, डिकोडर का काम डिकोडिंग का होता है। और फाइनली आउटपुट आई, आउटपुट को आप इंफॉर्मेशन कहा करते हो, ये याद रखना इंफॉर्मेशन। और ये एग्जाम में कई बार सवाल पूछा गया है, आउटपुट को क्या कहते हैं इंफॉर्मेशन, इनपुट को कहते हैं रो डेटा प्लस में इंस्ट्रक्शन, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आता है आपके पास में कि which unit control the movement of signal between CPU and IO. CPU और इनपुट आउटपुट के बीच में सिग्नल को कौन कंट्रोल करता है, इनमें से कौन कंट्रोल करता है, एएलयू करता है, कंट्रोल यूनिट करता है, मेमोरी यूनिट करता है या स्टोरेज यूनिट करता है। आसान सवाल है वैसे तो, जैसा कि इन्होंने क्वेश्चन में दिया है तो इसके ऑप्शन निकालना बहुत आसान है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, फिर भी इसका आंसर करिएगा। तो इसका ठीक आंसर यही होगा आपका कंट्रोल यूनिट ही होगा, जिसको आप लोगों ने अभी पढ़ा था, क्या सीयू पढ़ा था कंट्रोल यूनिट, और इसको आप लोग एक्चुअली कहा करते हैं क्या सीयू कंट्रोल यूनिट है। और इसके अलावा जो है ना ये टाइमिंग सिग्नल निकालती है आपकी, ठीक है ना, ये कंप्यूटर में टाइमिंग सिग्नल को जो है ना वो जनरेट करवाती है, इस बात को ध्यान रखना आप लोग, टाइमिंग सिग्नल को।
अच्छा, एक बात और समझना आप लोग, आपकी कंप्यूटर में डेटा के लिए, डेटा को या एड्रेसेस को लेके जाने के लिए तीन टाइप की बसेस होती है। एक होती है डेटा बस, ठीक है ना, डेटा बस। ये डेटा बस क्या करती है, डेटा बस जो है ना ये मेमोरी से डेटा को कैरी करवाती है, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है ना। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है मेमोरी से, मेमोरी से डेटा को जो है ना, डेटा को कैरी करती है, ये मेमोरी से डेटा को कैरी करती है और ये बाई डायरेक्शनल होती है। इस बात पे थोड़ा फोकस ज़्यादा करना आप लोग, ठीक है ना। ये क्या होती है आपकी, ये होती है बाई डायरेक्शनल, क्योंकि बिलीव करना ये वाली बात पेपर में थोड़ी ज़्यादा पूछी गई है कि कौन सी बस किस डायरेक्शन की होती है, तो ये बाई डायरेक्शनल की होती है। इसके बाद में अगली बात आती है, अगली बात है एड्रेस बस आपकी, एड्रेस बस। और जो एड्रेस बस होती है ना आपकी एड्रेस बस, इसका क्या काम है, ये इनपुट आउटपुट का एड्रेस, इनपुट आउटपुट का जो एड्रेस है ना, इनपुट आउटपुट का एड्रेस ये कैरी करती है, इनपुट आउटपुट एड्रेस को कैरी करती है, ये इनपुट आउटपुट एड्रेस को कैरी करती है। पर ये यूनिडायरेक्शनल होती है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में काम करती है ये यूनिडायरेक्शन, इसकी डायरेक्शन सिर्फ एक ही होती है, यूनिडायरेक्शन, वन डायरेक्शन में। और तीसरी होती है कंट्रोल बस, जो कि इन दोनों को कंट्रोल ही करती है, बस सिंपल, ठीक है ना। कंट्रोल बस है वो इन दोनों को कंट्रोल करने का काम करती है, इन दोनों पे काम करती है ये। अब एड्रेस बस को याद कर देना आप लोग, जैसे आप किसी के घर जाते हैं तो जाते समय एक ही साइड का डायरेक्शन एड्रेस पूछते हैं कि उसका घर कहाँ पे है, पहली बार जा रहे हैं तो आते टाइम थोड़ा ना पूछते हैं आप लोग। बस इतनी सी बात है कि डेटा बस है, डेटा बस मेमोरी से डेटा को कैरी करती है, ये बाई डायरेक्शनल होती है। एड्रेस बस है, इनपुट आउटपुट का एड्रेस को कैरी करती है, ये यूनिडायरेक्शनल होती है, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट है कि the three main part of the processor, ये तो मैंने अभी बताया था, मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा इसका सव, जो सवाल का सही आंसर ना दे पाए, सबको इसका आंसर आता होगा कि the three main part of the processor, processor के तीन मेन पार्ट है वो कौन से हैं, जवाब दीजिएगा। प्रोसेसर के तीन मेन पार्ट जो है ना वो कौन से हैं, सही जवाब दीजिएगा आप लोग। इसके तीन मेन पार्ट कौन से हैं? नमस्ते बेटा। ए ऑप्शन है, बी है, सी है, डी है, सभी बच्चे आंसर करिएगा इसका। जी, इस सवाल का ठीक जो आंसर आपके पास में रहेगा वो रहेगा A L U control unit and register, ठीक है ना। A L U control unit and register जो है सवाल का हमारा वो बिल्कुल ठीक है, ए वाला ऑप्शन सही है हमारे, क्योंकि हमारे सीपीयू में यही तीन पार्ट होते हैं। इजी है, अभी बताया था ये। कंट्रोल शिफ्ट एंड ऑल्ट, ये की जो है ना ये क्या होती है आपकी, बताइएगा। कंट्रोल शिफ्ट एंड ऑल्ट जो है ना ये क्या है आपकी, इसके बारे में जिक्र करिएगा। कंट्रोल शिफ्ट एंड ऑल्ट ये क्या चीज है?
जी, कंट्रोल शिफ्ट एंड अल्ट जो है ना, इन तीनों को आप लोग कहा करते हो मॉडिफायर कीज के नाम से जानते हो। आपके कीबोर्ड में कई सारे टाइप की कीज होती है। अगर मैं इसके बिल्कुल स्टार्टिंग से बात करता हूँ कॉर्नर की, तो देखो ऐसा इसके ऊपर एस्केप की होती है। एस्केप का काम होता है to exit from any program, to exit from any program, any program. किसी भी प्रोग्राम से अगर आपको बाहर निकलना हो तो आप लोग एस्केप की दबाएंगे, पहली बात है। दूसरी बात ये आती है आपके पास में यहाँ पे escape from any program to exit from any program हो गया आपका। इसके बाद में आती है इसमें फंक्शन की आती है, ठीक है ना, फंक्शन की। और फंक्शन की जो है ना वो टोटल कितनी होती है, फंक्शन की टोटल होती है आपकी बारह, ठीक है ना, टोटल होती है बारह, बारह फंक्शन की होती है। इनको आप लोग F one to F twelve दिखाया करते हैं, F one to F twelve दिखाते हैं। इसके बाद में इसके अंदर ही आपके पास में देखने को मिलती है टोगल की, टोगल की। और टोगल की में आपके पास में कौन कौन सी आती है, एक आती है आपके पास में कैप्स लॉक आती है, कैप्स लॉक आती है, एक आती है आपके पास में यहाँ पे नम लॉक आती है, एक कैप्स लॉक आती है, एक नम लॉक आती है, और एक आपके पास में आती है कैप्स लॉक, एक नम लॉक, और एक आती है स्क्रॉल लॉक आती है, ठीक ना, स्क्रॉल लॉक। ये सारी की सारी टोगल की है। एक बार दबाया तो ऑन हो गई, दोबारा दबाया तो ऑफ हो गया। तो कैप्स लॉक में यही तो होता है ना, एक बार दबाया तो कैपिटल लेटर सारे लिखे जाएंगे, दोबारा दबा दिया तो स्मॉल लेटर लिखे जाएंगे। स्क्रॉल लॉक में एक बार स्क्रॉल लॉक कर दिया तो पेज अप डाउन डाउन नहीं होगा, मतलब स्क्रॉल लॉक हो गया आपका। ऑन कर दिया तो ठीक है, पेज को अप डाउन कर लो, कौन रोकता है। नम लॉक का मतलब क्या सर, नम लॉक का मतलब न्यूमेरिक पैड, जो आपके कीबोर्ड के अंदर एक्स्ट्रा साइड वाला, ये ये वाले साइड का जो होता है ना आपका, ये कीबोर्ड है और इसके अंदर ये वाला पार्ट जो है ना, ये नम लॉक वाला, ये नम लॉक की है देखो आपकी, ये ऑन ऑफ, ठीक है ना, ऑन ऑफ ये होगी, ये कैप्स लॉक हो गया आपका, और यहाँ पे ये स्क्रॉल लॉक हो गया, ठीक है ना। ये मैंने तीनों को ऑन कर दिया तो तीन इसमें इंडिकेटर्स भी होते हैं ये टोगल्स के लिए। तो जैसे इसको मैंने कैप्स लॉक को दोबारा दबाया, ये ऑफ हो गया इंडिकेटर आपका। नम लॉक को, स्क्रॉल लॉक को दबाया, ऑफ हो गया, नम लॉक को दबाया, तो तीनों इंडिकेटर ऑफ हो गया आपके, ठीक है। तो ये टॉगल की कहलाते हैं आपके, टॉगलिंग करने के लिए इनका यूज़ करते हैं हम लोग। इसके अलावा हमारे पास में अगली होती है कौन सी की, और हमारे पास में जो कीज़ देखने को मिलती है, जो इंपॉर्टेंट की है, उसमें एक आती है आपके एंटर की। एंटर की, एंटर की की अगर हम बात करते हैं तो एंटर की जो है ना, इसका यूज़ हम लोग क्या करते हैं नेक्स्ट लाइन के लिए, नेक्स्ट लाइन के लिए, या ओके के लिए, या सबमिट के लिए, सबमिट के लिए, ठीक ना, इसके लिए यूज़ करते हैं। अच्छा, एरो की आपकी, ठीक है ना, एक एरो की होती है, उनको आप नेविगेशन की भी कहा करते हैं, नेविगेशन की के नाम से जानते हैं, उसको आप लोग डायरेक्शन की के नाम से भी जाना करते हैं, डायरेक्शन की भी। इनको आप गेम की के नाम से भी जाना करते हैं, क्योंकि गेम्स भी खेल लेते हैं ना, गेम की, गेम्स की भी कहते हैं इनको। ये चारों डायरेक्शन वाली कीज आपकी होती है ये, ठीक है। अच्छा, कुछ स्पेशल पर्पस कीज है आपकी जिनके काम ही स्पेशल है आपके, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रेक स्टेटमेंट के लिए इंसर्ट है, होम है, पेज अप है, डिलीट है, एंड है, इनके स्पेशल ही काम है, अलग ही इनके। अच्छा, बैक स्पेस की का काम क्या होता है आपका, बैक स्पेस, बैक स्पेस एंड डिलीट, इन दोनों के एक साथ काम देखते हैं हम, बैक स्पेस एंड डिलीट का। देखो मान लेते हैं कि हमारे पास में ये कर्सर है, ठीक है ना, इसको हमने कर्सर मान लिया, ये कर्सर है हमारे पास में। इस कर्सर के लेफ्ट साइड ये वाला एरिया जो हो गया लेफ्ट का, कर्सर के लेफ्ट साइड कभी भी कोई डेटा डिलीट करना हो, कर्सर के अगर कोई आपका लेफ्ट साइड डेटा डिलीट करना हो तो आप बैक स्पेस की दबाएंगे, बैक स्पेस। और कर्सर के राइट साइड कभी भी कुछ डिलीट करना हो, ठीक है ना, कर्सर के राइट साइड कभी भी कुछ डिलीट करना हो तो हम लोग जहाँ क्या करने वाले हैं, तो हम लोग डिलीट की दबाएंगे, ठीक है ना, डिलीट की दबाएंगे। कर्सर के लेफ्ट साइड डिलीट करना हो तो और राइट साइड, ये दोनों जरूर याद रखना, दोनों कर्सर के आजू बाजू करते तो हैं डिलीट, लेकिन एक लेफ्ट का है एक राइट का है, कंफ्यूजन हो जाता है पेपरों में, तो करके इसको ढंग से याद जरूर कर लेना आप लोग, इस छोटी सी बात को याद रखना आप लोग। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, Prolog is the language of which generation. Prolog जो है ना वो कौन से जनरेशन का लैंग्वेज है। <clears throat> ध्यान से सुनो, इसके अंदर भी क्या है हमारे पास में, अगर मैं कहूँ कि फर्स्ट जनरेशन की बात करता हूँ, फर्स्ट जनरेशन, तो पहली जनरेशन के अंदर आपके पास में कौन सी लैंग्वेज आई? पहली जनरेशन के अंदर आपके पास में लैंग्वेज है, उसका नाम है बाइनरी लैंग्वेज, ठीक है ना, पहली जनरेशन में बाइनरी लैंग्वेज है, और या मशीन लैंग्वेज भी इसको कहा करते हैं हम लोग, ठीक है ना, मशीन लैंग्वेज भी। सेकंड जनरेशन के अंदर आपके पास में आई है असेंबली लैंग्वेज, ठीक है ना, सेकंड जनरेशन के अंदर आपके पास में है असेंबली लैंग्वेज है आपके पास में। अच्छा, थर्ड जनरेशन के अंदर हमारे पास में जो है वो कौन सी है आपकी? थर्ड जनरेशन के अंदर आपकी लैंग्वेज आई, एक तो आई फोरट्रान, ठीक है ना, फोरट्रान लैंग्वेज है, फोरट्रान है। और थर्ड जनरेशन में आई, वैसे ना देखो ये आ तो सेकंड में ही गई थी, यूज थर्ड में हो रही है, इसका फर्क है, पर आपको यूज वाली याद रखना है। फोरट्रान है, इसके अलावा कोबोल है, common business oriented language, formula translation हो गया, और beginners all purpose symbolic instruction code basic हो गया आपका। इसके अलावा आपके पास में पास्कल हो गया, ठीक है ना, पास्कल हो गया, ठीक है। ये सारी की सारी आपकी थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज है, याद रखना आप लोग। अच्छा, फोर्थ जनरेशन के अंदर कौन सी आई सर? फोर्थ जनरेशन के अंदर आपके पास सी लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस लैंग्वेज है। इसके अलावा आपके पास में जावा लैंग्वेज, नहीं सॉरी जावा फिफ्थ में, ठीक है ना, सी है, सी प्लस प्लस है आपकी। इसके अलावा इसके अंदर जो लैंग्वेज है आपकी एसक्यूएल है, स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज है। इसके अलावा आपके पास में लैंग्वेज है डीबीएमएस की, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की क्यूरी लैंग्वेज जो है ना वो फोर्थ वाले में है। फिफ्थ जनरेशन में क्या है सर? फिफ्थ जनरेशन में पहली तो बात आप देखो ए I am L है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग इसके अंदर है। इसके अंदर आपके पास में प्रोलॉग है, प्रोलॉग प्रोग्रामिंग लोगरिथमिक है। इसके अंदर आपके पास में पाइथन लैंग्वेज है। इसके अंदर आपके पास में जावा लैंग्वेज है, जावा है, पाइथन है, ठीक है।
इसके अंदर जो है ना आपके पास में प्रोलॉग है, पाइथन है, जावा है, और आपके पास में यहाँ पे आती है रूबी, रूबी लैंग्वेज आती है, लिस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, एल I S P आती है, लिस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ऐसी ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग वाली लैंग्वेज है, मतलब जो इंसान समझ सकता है ऐसी लैंग्वेज भी पांचवी पीढ़ी के अंदर है। हम बोलेंगे ना हमारी भाषा कोई समझ जाएगा। आजकल आप लोग यही तो करते हो, गो, आ, मतलब जैसे ये आपके बहुत सारे डिवाइसेस हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आपकी बात को तुरंत समझ जाते हैं, ठीक है ना। जैसे एलेक्सा की बात करते हैं, एलेक्सा कैसी हो,
जी बात बन गई अभी अभी, जो आपने पूछ रहे थे। मैं तो एकदम बढ़िया हूँ।
मतलब इतनी बात नहीं पूछी थी, सिंपली पूछा था, पर खैर उसने बहुत सारी बात बोल दी। आई आई डोंट नो आपको सुना है कि नहीं सुना, पर उसने कहा कि जी बात बन गई, अभी अभी आपने पूछा है तो मेरी ये बात बन गई, ये बात बन गई, जो भी है। ये ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग सारे डिवाइस है, ये जितने भी डिवाइसेस होते हैं ये फिफ्थ जनरेशन के डिवाइसेस हैं सारे के सारे आपके, ठीक है। खैर अगला सवाल आपके पास में आता है कि which is the language usually used by children in the program of a computer. Computer के प्रोग्राम में बच्चे आमतौर पर कौन सी भाषा का उपयोग करते हैं, कौन सी भाषा का यूज करते हैं बच्चे? बेसिक का करते हैं, जावा का करते हैं, लोगो का करते हैं, पायलट लैंग्वेज का यूज करते हैं। तो इसके लिए जो लैंग्वेज का यूज किया जाता है ना उसका नाम है लोगो, लोगरिथमिक लैंग्वेज का यूज करते हैं, इजी सा पार्ट है। IBM is an company of, IBM कहाँ की कंपनी है? आईबीएम अमेरिकन कंपनी है। ये शुरुआती जब कंपनी आई थी ना 1880 के दौरान, 1880, 80, 81 के दौरान इसका पब्लिश हुआ था, तो ये टेबुलेटिंग मशीन थी। 1924 में जो है ना इसको आईबीएम का दर्जा मिला था 1924-25 के दौरान, और हरमन हॉलरिथ जो है ना उनके द्वारा इसको तैयार किया गया था, ठीक है। तो ये, ये इंपॉर्टेंट है, आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के नाम से इसको जानते हैं हम लोग। फिर पूछा है IC chips used in computer are made up. IC chip जो कंप्यूटर जिससे बना है, एक्चुअली आईसी का फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड सर्किट, वो किस चीज की बनी होती है? देखो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर आपको जवाब देना है तो, तो सिलिकॉन रहेगा, ठीक है ना। सिलिकॉन एक सेमीकंडक्टर मटेरियल है आपका, ठीक है ना। सिलिकॉन एक सेमीकंडक्टर मटेरियल है, सेमीकंडक्टर मटेरियल है, बट नाउ ए डेज इसकी नहीं बनाते हम लोग। नाउ ए डेज आज के टाइम पे हम लोग जो क्रिएट किया करते हैं इस आईसी को, वो क्रिएट किया करते हैं किसकी डियर, वो करते हैं गैलियम आर्सेनाइड की, गैलियम आर्सेनाइड। क्योंकि ऐसा है कि सिलिकॉन जो है ना उसमें हीटिंग इशू बहुत है, तो उसके हीटिंग इशू को रिजॉल्व करने के लिए हम लोग ना गैलियम आर्सेनाइड ले आए। आईसी कौन सी जनरेशन में आई थी सर? आईसी जो है वो आपकी थर्ड जनरेशन का पार्ट है, थर्ड का। अच्छा, थर्ड जनरेशन का पार्ट है, इसको लेके कब आए थे? इसको 1957 से 59 के ड्यूरिंग जो है ना हम लोग लेके आए हैं। और इसको लाने वाले पर्सन का नाम क्या था? उनको लाने वाले पर्सन का नाम है जैक किल्बी, ठीक है ना। जैक किल्बी इसको लाने वाले पर्सन है, ये याद रखना आप लोग। इसके बाद में अगली बात इंपॉर्टेंट ये आती है आपके पास में, जैक किल्बी के साथ में एक पर्सन और भी थे, उनका नाम है रॉबर्ट नुई, ठीक है ना, रॉबर्ट नुई, रॉबर्ट नुई, ये भी याद रखना आप लोग।
अच्छा सर, आईसी जो है उसमें कई सारी टाइप है। लाइक थर्ड जनरेशन के अंदर शुरुआत में जब आईसी आई थी ना तो थी वो स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन थी। स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन जिसके अंदर ना एक से दस ट्रांजिस्टर एक साथ यूज किए गए थे। उसके बाद में आया मीडियम स्केल इंटीग्रेशन जिसके अंदर क्या है दस से 500 ट्रांजिस्टर एक साथ यूज किए गए। आप फोर्थ के अंदर आए तो फोर्थ जनरेशन के अंदर आपके पास में जो है ना वो स्मॉल स्केल मीडियम स्केल, फिर आता है आपके पास में लार्ज स्केल इंटीग्रेशन जिसके अंदर आपने 500 से 20,000 ट्रांजिस्टर जो है ना वो यूज़ किए, 20,000 ट्रांजिस्टर यूज़ किए। उसके बाद में आया आपके पास में very large scale integration circuit है और इसमें क्या हुआ, इसमें 20,000 से लेके और आपने 10 लाख तक ट्रांजिस्टर जो है ना वो यूज़ किए, 10 लाख ट्रांजिस्टर यूज़ किए आपने। इसके बाद में आप लोग जो है ना फिफ्थ जनरेशन में आए और फिफ्थ जनरेशन में आप लोग लेके आए क्या, फिफ्थ जनरेशन के अंदर आप लोग लेके आए यहाँ पे यू एल एस आई, ठीक ना, sorry U L S I ultra large scale integration circuit, 10 lakh से 100 लाख तक ट्रांजिस्टर जो है ना इसके अंदर लेके आए आप। और इसके अलावा आप लोग जो है ना अल्ट्रा लार्ज स्केल के बाद में एक और लेके आए हैं स्केल जिसका नाम है super scale, super scale, super scale integration, या इसको कहा करते हैं हम लोग जाइंट स्केल इंटीग्रेशन, ठीक है ना, जाइंट स्केल इंटीग्रेशन। इसमें 100 लाख से भी ज़्यादा के ट्रांजिस्टर हम लोग यूज़ कर रहे हैं। ये फिफ्थ जनरेशन के लिए है, एक इसको याद कर लेना है हम लोगों को, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेना इन सबको आप लोग। जनरेशन, जनरेशन के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ ट्रांजिस्टर आपसे पूछ सकते हैं। Which of the following is a volatile memory of a computer? निम्नलिखित में से कौन सी एक कंप्यूटर की वोलेटाइल मेमोरी है? कंप्यूटर की एक वोलेटाइल मेमोरी कौन सी है? सेमीकंडक्टर मेमोरी है या कैश मेमोरी है या रैम है या रोम है? तो इस सवाल का ठीक आंसर क्या रहेगा हमारे पास में? <clears throat> जवाब दीजिएगा, जवाब दो, क्या ठीक इसका आंसर रहेगा हमारे पास? जी, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सही आंसर होगा रैम। देखो ऐसा है, हमारे पास में एक मेमोरी होती है जिसका नाम है प्राइमरी मेमोरी, ठीक है ना, प्राइमरी मेमोरी। और another name of primary memory क्या है? प्राइमरी मेमोरी के अनदर नेम क्या है? तो प्राइमरी मेमोरी के अनदर नेम जो होते हैं ना, इसी को ही कहा करते हो आप लोग मेन मेमोरी कहते हो, इसी को ही कहा करते हो आप कोर मेमोरी कहते हो, इसी को ही कहते हो आप मदरबोर्ड मेमोरी कहते हो, मदरबोर्ड, मदरबोर्ड मेमोरी कहते हो, इसी को ही कहते हो आप सेमीकंडक्टर मेमोरी कहते हो, इसी को ही कहा करते हो आप सिलिकॉन मेमोरी भी कहा करते हो, इसी को इंटरनल मेमोरी के नाम से भी जाना करते हो, इंटरनल मेमोरी भी, इसी को ही कहा करते हो आप लोग सिस्टम मेमोरी के नाम से भी जाना करते हो, ये सिस्टम मेमोरी भी है। ऐसे इसके बहुत सारे खुद के नाम है, प्राइमरी मेमोरी के ही ये सारे अनदर नाम है।
प्राइमरी मेमोरी के दो टाइप होते हैं, एक होता है मेमोरी जिसका नाम है आपका वोलेटाइल मेमोरी, वोलेटाइल, और एक टाइप होता है आपका जिसको आप लोग कहा करते हो क्या, नॉन वोलेटाइल मेमोरी है आपका। एक वोलेटाइल मेमोरी है, एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, दो टाइप होते हैं ये। वोलेटाइल मेमोरी जो होती है ना, इसका क्या मतलब है? वोलेटाइल मेमोरी का मतलब ये है कि जब तक पावर ऑन है, पावर ऑन है अगर, तो डेटा भी इसके अंदर एक्टिव रहेगा। पावर ऑन तो डेटा एक्टिवेटेड रहेगा, और जैसे ही पावर ऑफ हो गई, ठीक है ना, जैसे ही पावर ऑफ हो गई तो डेटा इसके अंदर से जो है ना वो लोस्ट हो जाएगा, ये ध्यान रखना। पावर ऑन तो डेटा एक्टिवेटेड है, पावर ऑफ होते डेटा लोस्ट हो जाएगा इसके अंदर। और इसी का ही एग्जाम्पल आपका क्या है, इसी का एग्जाम्पल आपका है रैम है, ये याद रखना, रैंडम एक्सेस मेमोरी है। और इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि पावर चाहे ऑन हो, पावर ऑन हो या ऑफ हो, डेटा यहाँ पे जो है ना हमेशा हमेशा एक्टिव फॉर्म के अंदर रहेगा। पावर ऑन हो या ऑफ हो इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, डेटा ऑलवेज एक्टिव मोड में रहेगा। दैट्स वाई इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल आपका रोम है, यानी कि रीड ओनली मेमोरी है। सो, अब आपसे सवाल जो किया है ना उन्होंने, उस हिसाब से आप अंदाजा लगा लो। इन्होंने पूछा तुमसे वोलेटाइल है। अच्छा, वोलेटाइल को हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं इसको अस्थिर स्मृति कहते हैं, क्योंकि ये नॉट फिक्स्ड टाइप की होती है ना आपकी, ये नॉट फिक्स्ड टाइप, कोई भी फिक्स्ड टाइप की नहीं होती है ये आपकी। और ये वाली कैसी होती है सर? ये तो होती है फिक्स्ड टाइप की होती है, इसको भी याद कर लेना चाहिए आप लोग। नेक्स्ट हमारे पास में सवाल कौन सा आता है जी, IC in computer stand for. अभी बताया था, कोई बच्चा जवाब गलत नहीं देगा, बताइएगा एक बार इस सेशन को सारे के सारे लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने अपने एंड पे, अगर आपको कंटेंट बेहतरीन लग रहा है तो, एग्जाम ओरिएंटेड लग रहा है तो। IC in computer stand for, computer की जो आईसी है उसको आप किस नाम से जानते हैं? जवाब क्या होगा इसका जी? कंप्यूटर की जो आईसी होती है ना, इसको हम लोग जानते हैं एज ए इंटीग्रेटेड सर्किट के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है सही रहेगा हमारा। अभी सर ने समझाया था, बस जर्नल पूछ रहा था। Where was India's first computer installed? अच्छा, भारत का सबसे पहला कंप्यूटर जिसका नाम सिद्धार्थ था, उसको सबसे पहले कहाँ इंस्टॉल्ड किया गया था? मतलब भारत का पहला कंप्यूटर जो है ना सिद्धार्थ, उसको कहाँ पे सेटअप किया गया था, किस जगह पे सेटअप किया गया था भारत का पहला कंप्यूटर आपका? तो भारत का पहला कंप्यूटर जो है ना वो सेटअप किया गया था इंडियन स्टैटिकल इंस्टीट्यूट कलकत्ता, ठीक है ना, इसके अंदर इसको सेटअप किया गया था। फोर्थ वाला ऑप्शन जो है ना इस सवाल का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा आपका यहाँ पे। हाँ दीपक जी, अब ये डेली क्लास दोपहर को तीन बजे से चार बजे होगी, रूटीन होगा डेली इसका। आज ही से ये क्लास स्टार्ट हुई है और हर रोज आपको दोपहर तीन बजे से चार बजे तक हर रोज इस जगह पे आ जाना है। क्लास का लिंक आपको क्लास से पंद्रह मिनट पहले मिल जाएगा इस टेलीग्राम चैनल पे, सुनील सर टेक्स्ट बुक पे। इसको सभी बच्चे जरूर ज्वाइन कर लो और के साथ साथ जो है ना क्लास का पीडीएफ भी वहीं पे मिल जाएगा। हर रोज़ तीन से चार इस जगह पे क्लास आपको मिलेगी डेली, ठीक है ना। तो नित्य नियम इस क्लास में ज़रूर आना आप लोग, अच्छे से हम लोग क्लास को समझेंगे, पढ़ेंगे फिर, ठीक है।
Got it my point? तो इसका ठीक आंसर आपके पास में आ गया है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The symbol used in an assembly language. Assembly language के अंदर कौन सा सिंबल यूज किया जाता है? असेंबली लैंग्वेज में कौन सा सिंबल यूज करते हैं हम लोग? कोड यूज करते हैं, निमोनिक्स यूज करते हैं, असेंबलर यूज करते हैं या मशीन कोड्स यूज करते हैं हम लोग? तो सिंबल कौन से यूज किया करते हैं हम लोग, बताइएगा इसके अंदर। देखो बहुत आसान सवाल है। आप जब भी बात करते हो असेंबली लैंग्वेज की, तो असेंबली लैंग्वेज में हम और आप जो यूज़ किया करते हैं ना, वो यूज़ करते हैं निमोनिक्स कोड यूज़ किया करते हैं। निमोनिक्स, निमोनिक्स का मतलब पता क्या होता है? निमोनिक्स का मतलब होता है किसी बड़े शब्द को छोटे में लिख देना। कोई बड़ा वर्ड है, जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको जंप लिखना है तो जंप की जगह जे एन पी लिख दो, आपको क्लियर लिखना है तो सी एल आर लिख दो, आपको फॉर एग्जाम्पल के लिए जंप के लिए जे एन पी लिख दिया, क्लियर के लिए सी एल आर लिख दिया, इसके अलावा आपके पास में मल्टीप्लाई के लिए एम यू एल लिख दिया, ठीक है ना, एडिशन के लिए ऐड लिख दिया आपने, डिवीजन के लिए आपने डी आई वी लिख दिया। इस टाइप की कुछ चीज़ें जो आप लिख रहे हो ना, शॉर्ट फॉर्म लिखते हो, ये निमोनिक्स होते हैं। इनको आपका कंप्यूटर डायरेक्ट समझ पाता नहीं है, इस करके हमें क्या करना पड़ता है, निमोनिक्स को बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ता है। हमें निमोनिक्स को बाइनरी में कन्वर्ट करना पड़ता है, या इसको आप लोग एक तरह से कह सकते हो मशीन में कन्वर्ट करना पड़ता है, मशीन लैंग्वेज में। और इसके लिए हमारे पास में एक सॉफ्टवेयर होता है और उस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, असेंबलर सॉफ्टवेयर है। असेंबलर सॉफ्टवेयर का ही काम होता है क्या कि ये निमोनिक्स को किस में बदल देता है, बाइनरी में कन्वर्ट कर देता है, जीरो वन जीरो वन फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का बिल्कुल ठीक है हमारा। Where are the program and data to be used by the computer available? Computer के द्वारा उपयोग किए जाने वाले प्रोग्राम और डेटा कहाँ उपलब्ध होते हैं? कंप्यूटर के द्वारा उपयोग किए जाने वाले program, program and data to be used by कहाँ पे यूज होते हैं ये? ये प्रोग्राम यूनिट में होते हैं, प्रोसेसिंग यूनिट में होते हैं, आउटपुट में होते हैं, स्टोरेज में होते हैं, इनपुट में होते हैं। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का जो सही आंसर आपके पास में है वो है स्टोरेज। जब भी बात करते हो आप लोग जहां पे भी परमानेंट स्टोरेज की बात करते हो तो वो आपका परमानेंट स्टोरेज सेकेंडरी मेमोरी ही तो होती है, है ना। तो यही है where the program and data to be used by computer available, जहां कंप्यूटर को चाहिए जब भी मिल जाए तो वो आपका स्टोरेज में रहेगा, परमानेंट स्टोरेज तो यही रहती है। स्टोरेज कह दो या इसको आप लोग कह सकते हो क्या सेकेंडरी मेमोरी कह दो, या इसको कह दो बैकअप कह दो, बैकअप कह दो, या इसको कहा करते हो स्टोरेज कह दो, सेकेंडरी कह दो, बैकअप कह दो, या इसके और कोई नाम हो सकते हैं क्या सर? हाँ, इसके और कोई नाम आपके हो सकते हैं, तो ऑक्सिलरी कह दो इसको, एक्सटर्नल कह दो इसको, ठीक है ना, एक्सटर्नल मेमोरी के नाम से जान दो। ये सारे नाम जो है ना इसी के ही है, इसको जरूर याद रख लेना जी आप लोग।
नेक्स्ट है कि CDAC centre for development and advance computing was established in which year. CDAC centre for development and advance computing की स्थापना किस वर्ष हुई है, किस साल हुई है आपकी? 1988, 1934, 1967, 1988। इस सवाल का ठीक आंसर क्या है? बहुत प्यारा सवाल है जेन्युइनली, और बहुत सारे सवाल यहाँ से कवर किए जा सकते हैं। देखो भैया, सीडैक की स्थापना जो हुई है ना, वो हुई है 1988 के अंदर हुई है। सीडैक का फुल फॉर्म इन्होंने खुद ने ही लिख दिया है। वैसे तो सीडैक, सीडैक का मतलब ही होता है आपका ये सेंटर है, सेंटर है ये, ठीक है ना, centre for, centre for development, centre for development advance computing centre. इन्होंने 1991 में, ठीक है ना, ये तो लिखा हुआ है, दोबारा क्या लिखना, 1991 में इन्होंने एक परम नाम का कंप्यूटर बनाया था, परम 8000 नाम का कंप्यूटर बनाया था, और ये बना था फिफ्थ जनरेशन का। ये बनाने वाले जो पर्सन थे ना, उनका नाम क्या था? उनका नाम था विजय पांडुरंगा, विजय पांडुरंगा, विजय पांडुरंगा भटकर, विजय पांडुरंगा भटकर जो है ना, उनके द्वारा इसको बनाया गया था आपका, ये ध्यान रखना आप लोग, विजय पांडुरंगा भटकर उनके द्वारा बनाया गया था इसको। और ये इंडिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था, ये ध्यान रखना आप लोग यहाँ पे कि ये इंडियाज फर्स्ट सुपर कंप्यूटर था, first super computer, first super computer था ये भारत का पहला, ये, ये ध्यान रखना जी आप लोग। सीडेक ने अभी रिसेंटली एक जरूर याद कर लेना है डियर आपका, ठीक है ना, इसमें दो ऑप्शन सेम है, हाँ ठीक है, बाय मिस्टेक लग गया, चलो मैं इसको अभी मैनुअली एडिट कर देता हूँ। इसको क्या बनाए यहाँ पर, इसको 1888 बना देते हैं लोग, ठीक है, हम्म, इसको हम लोग थोड़ा चेंज कर लेते हैं, बाय मिस्टेक हो गया होगा। हाँ जी, तो इसमें क्या कर रहे थे, हाँ एक करंट अफेयर है, अभी रिसेंटली ना All India Institute of Medical Science Delhi और प्लस सी डेक, सी डेक पुणे, इन्होंने मिलके क्या किया, इन्होंने मिलके अभी एक आई ऑन्कोलॉजी, आई ऑन्कोलॉजी डॉट ए आई ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। और ये क्या है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू कैंसर को डिटेक्ट करना, अर्ली कैंसर डिटेक्शन का प्रोग्राम है। आप सबको पता होगा, और ये वुमेन कैंसर्स के लिए एक्चुअली वुमेन में ब्रेस्ट कैंसर और के साथ साथ ब्रेस्ट के साथ में, अ, जो है ना सर्विक्स कैंसर जो होता है ना, सर्विकल कैंसर जिसको कहते हैं, सर्वाइकल नहीं कहा मैंने, ये सर्विक्स कह रहा हूँ, ये तो सर्वाइकल होता है ये अलग, मैंने सर्विक्स कैंसर का जो प्राइवेट पार्ट का कैंसर होता है, ये दो कैंसर दुनिया में सबसे ज़्यादा होते हैं, इस करके इनका अर्ली डिटेक्ट करने के लिए ही ये वाला आई oncology dot A I platform launch किया है अभी हाल ही में।
By default the document print in the mode. अच्छा देखो, दो टाइप के सॉफ्टवेयर होते हैं आपके, तीन मतलब दो टाइप के ओरिएंटेशन होते हैं आपके। एक ओरिएंटेशन होता है जिसको आप लोग कहा करते हो कि आप पोर्ट्रेट के नाम से जानते हो, पोर्ट्रेट, और एक ओरिएंटेशन होता है जिसको आप लोग कहा करते हो क्या, जिसको कहते हो आप लोग लैंडस्केप के नाम से जानते हो, ठीक है ना। एक है पोर्ट्रेट, एक है लैंडस्केप, ठीक है। अच्छा, जो पोर्ट्रेट होता है वो होता है इस तरीके का, ये है पोर्ट्रेट आपका, और ये क्या है सर, ये लैंडस्केप है, ये पोर्ट्रेट, ये लैंडस्केप, इस टाइप के दो टाइप के ओरिएंटेशन होते हैं आपके यहाँ पे। अब पोर्ट्रेट की बात करें तो पोर्ट्रेट जो है ना इस तरीके का पेज दिखेगा तुम्हें, तो ये किसका होता है सर, ये एक्चुअली होता है आपके पास में यहाँ पे एम एस वर्ड का होता है, एम एस वर्ड का और एक्सेल का होता है, ये एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल का होता है, बाय डिफॉल्ट ये होता है, ध्यान रखना आप लोग, एम एस वर्ड और एक्सेल का बाय डिफॉल्ट यही होता है डियर आपके, ठीक है ना। सर एग्जाम में अगर दो ऑप्शन सेम आ जाए तो क्या करें, वो एग्जाम के अंदर ग्रेस मार्क्स दे देंगे आपको, ठीक है ना। <laughs> ऐसा बहुत कम होता है खैर, हालाँकि अगर कभी हो भी जाए ऐसा प्रिंटिंग मिस्टेक तो आपको वो ग्रेस मार्क्स दे देते हैं, फिर उस केस में आप उस पर चैलेंज कर सकते हो, तो वो चैलेंज दिया जा कर सकते हैं, वो सबको ग्रेस मार्क्स दे देते हैं फिर उस वाली पर्टिकुलर शिफ्ट के अंदर। लैंडस्केप किसका होता है, ये बाय डिफॉल्ट पावर पॉइंट का होता है आपका, ठीक है ना, पावर पॉइंट, ये पावर पॉइंट का होता है आपका, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट का पूछा तो पोर्ट्रेट का होगा, वर्ड में होता है ना डॉक्यूमेंट, इसीलिए। नेक्स्ट आपका है यहाँ पे कि which of the following refer to a small single site network. Small और सिंगल साइट नेटवर्क जो है ना इसमें से कौन सा है आपका, बताओ। Small and single site network, small and single site network. जी इस सवाल का ठीक आंसर लैन होगा। देखो कई टाइप के नेटवर्क होते हैं, अगर आप कहते हो एक नेटवर्क होता है जिसको कहा करते हो आप पैन, पैन का मतलब होता है my dear personal area network के नाम से जानते हो आप, personal area network, personal area network होता है ये ना बहुत स्मॉल डिस्टेंस के लिए ही है, मानो टेन मीटर तक ही है, तो इसमें जनरली आपके काम आते हैं क्या, ब्लूटूथ काम आता है इसके अंदर आपका, इसके अंदर आपका काम आ सकता है वाईफाई, वाईफाई, ब्लूटूथ, हॉटस्पॉट, हॉटस्पॉट, ये सब चीज़ें जो है ना आपके एक टेन मीटर वाले एरिया में काम आती है, पर्सनल एरिया नेटवर्क के नाम से जाना करते हैं डियर आपका यहाँ पे, ठीक है ना। खम्मा घनी सर जी, सर जी कहाँ राजस्थान से हो क्या डियर। <clears throat> इसके बाद में पेन के बाद में दूसरा आता है आपके पास में यहाँ पे, आ, पेन के बाद में आता है लैन। नाउ लैन क्या है सर, लैन का मतलब होता है आपका यहाँ पे लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है ना, लोकल एरिया नेटवर्क। और लोकल एरिया नेटवर्क जो है ना ये best up to two kilometre, ये दो किलोमीटर के एरिया में बेस्ट होता है। और इसको एक्चुअली आप लोग एक जनरली एक ऑफिस के लिए यूज किया करते हैं, टू किलोमीटर के एरिया में एक ऑफिस के दायरे में ही जो है ना इसका हम लोग यूज करते हैं।
इसके बाद में पैन लैन के बाद में आता है एक हमारे पास में मैन आता है। नाउ मैन का मतलब क्या है सर? मैन का मतलब आता है आपका metropolitan, metropolitan area network, metropolitan area network के नाम से जानते हैं। और ये एक्चुअली 50 किलोमीटर के दायरे में बेस्ट होता है। इसको आप लोग मोटे तौर पे सिटी नेटवर्क के नाम से जाना करते हैं, ये ध्यान रख लेना आप लोग, ठीक है ना, सिटी नेटवर्क के नाम से जानते हैं। इसके बाद में अगली बात याद रखना, पैन मैन लैन, और इसके बाद में और क्या होता है सर? और होता है वैन आपके पास में, वैन। वैन का मतलब क्या होता है सर? वैन का मतलब होता है वाइड एरिया नेटवर्क होता है, वाइड एरिया नेटवर्क। और ये कम्युनिकेशन बिटवीन टू स्टेट और टू कंट्री, दो देश या दो राज्यों के बीच में अगर बातचीत करनी हो ना तो हम लोग वैन का यूज करते हैं, क्योंकि इसका दायरा बहुत बड़ा होता है। और एक्चुअली जो है ना, इसको हम लोग यूं कह के चल सकते हैं कि वाइड एरिया नेटवर्क एक्चुअली आपका जो है, आ, इसको आप यूं मान के चलिएगा कि इसको आप ना डायल अप नेटवर्क कहेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। ये डायल अप नेटवर्क होता है आपका वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। इसके बाद में हमारे पास में आता है कौन सा, आ, इसके बाद में आता है हमारे पास में सैन आता है। सैन, सैन का मतलब क्या होता है सर? सैन का मतलब होता है आपका स्टोरेज एरिया नेटवर्क होता है आपका, ठीक है ना, स्टोरेज एरिया नेटवर्क, ठीक है ना, स्टोरेज एरिया नेटवर्क होता है। और ये स्टोरेज एरिया नेटवर्क जो है ना, इसका सीधा मतलब क्या है? स्टोरेज एरिया नेटवर्क का सीधा मतलब आपका ये आता है कि ये फास्ट नेटवर्क है, इसको याद रखना, ये फास्ट नेटवर्क है, क्लाउड नेटवर्क के रूप में इसको हम लोग काम किया लिया करते हैं। एक बॉडी एरिया नेटवर्क है, मेडिकल साइंस में इसका भी यूज किया करते हैं हम लोग, ठीक है ना, body area network, body area network, ये मेडिकल साइंस में इसका भी यूज होता है आपका, ठीक है। तो इन सबको जरूर याद रख लेना आप लोग, इंपॉर्टेंट थे सारे नेटवर्क्स ये। फुल फॉर्म ज़्यादातर पूछ लिए जाते हैं पेपर में। रैम कहाँ लोकेट करता है, सवाल ये पूछा है आपका। रैम, रैम मैं आपको प्रैक्टिकल दिखा भी देता हूँ, ठीक है ना। ये आपका रहा मदरबोर्ड, और मदरबोर्ड के अंदर ये रैम है, ठीक है ना, ये आपको दिख रही है ये रैम है। इस रैम को आप मदरबोर्ड के अंदर जो है ना ये लगाते हैं इस तरीके से, ठीक है ना, इस तरीके से लगाते हैं हम लोग मदरबोर्ड के अंदर ये रैम। तो रैम कहाँ लोकेट किया, रैम लोकेट किया आपके मदरबोर्ड के अंदर, मदरबोर्ड के अंदर रैम होती है आपकी। तो इट मीन्स इस सवाल का ठीक आंसर क्या हो गया, मदरबोर्ड। ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा, रैंडम एक्सेस मेमोरी जिसको बोलते हैं। रैम एक्चुअली आपकी कई प्रकार की, उनके फुल फॉर्म्स भी पूछ, पूछ लेते हैं आपसे। जैसे, जैसे आपसे पूछेंगे कि वी रैम का फुल फॉर्म क्या होता है बताइएगा, वी रैम, तो आपका आंसर रहना चाहिए कि वी रैम का फुल फॉर्म होता है वीडियो रैंडम एक्सेस मेमोरी है, वीडियो डिवाइसेस में यूज करते हैं इनको। एक जी रैम होता है आपका, जी रैम का मतलब होता है आपका यहाँ पे क्या, graphic, graphics random access memory है, ये ग्राफिक्स वाले डिवाइसेस में यूज करते हैं, जिसको स्मूथनेस चाहिए ना डिवाइस चलाते समय, वो वाली बात है। वी रैम, जी रैम। इसके बाद में एक होता है आपके पास में एस रैम होता है, एस रैम ये होती है आपकी स्टैटिक रैम होती है, स्टैटिक रैम, और ये बहुत फास्ट होती है, फास्ट इतनी कि इसको एज ए कैशे मेमोरी भी यूज़ कर लेते हैं हम लोग। एक होती है डी रैम होती है आपकी डी रैम, ये क्या है सर? इसका मतलब आपका है dynamic random access memory, dynamic random access memory, और ये as a main memory use करते हैं हम लोग, मेन मेमोरी, इसको एज अ मेन मेमोरी का दर्जा देते हैं हम लोग। इसके बाद में V RAM, G RAM, S RAM, D RAM, और, और कौन सी रैम आती है हमारे पास? और आती है एक आपके पास में S D RAM, S D RAM. S D RAM का मतलब आपका होता है synchronous dynamic random access memory, synchronous dynamic random access memory. एक आती है आपके पास में D D R, D D R S D RAM, D D R S D RAM. इसका मतलब होता है आपका double data rate, double data rate, double data rate synchronous dynamic random access memory, ठीक है ना। ये है आपका इसका फुल फॉर्म, ठीक है ना। और ये आजकल हम लोग लेटेस्ट डिवाइसेस में यूज़ भी किया करते हैं, इसको भी ध्यान रखना। तो इनकी फुल फॉर्म पूछ सकते हैं आपसे, जरूर याद रखना आप लोग। एब्रीवेशन वाले सवाल आते हैं ना तो वहां पे आपको ये वाला सवाल जरूर काम आएगा एग्जाम में, राइट। अगला सवाल आता है कि junk email is also called as. जो जंक ईमेल होती है ना, इसको आप और किस नाम से भी जानते हैं? जंक ईमेल को स्पैम के नाम से जानते हैं, स्पूफ के नाम से जानते हैं, स्निफर के नाम से जानते हैं, या स्पूल के नाम से जानते हैं। देखो जंक मेल के कई सारे नाम हैं, आप इसको एक तो कह सकते हो जंक कह सकते हो, एक इसको कह सकते हो बल्क कह सकते हो, एक इसको कहा कर सकते हो आप लोग अनवांटेड कह सकते हो, ठीक है ना, अनवांटेड कह सकते हो, junk mail, bulk mail, unwanted mail, ठीक है ना, या इसको आप लोग स्पैम कह सकते हो। ये एक ही बात है सारी की सारी। जो मेल आपको चाहिए नहीं वही आपकी जंक मेल है, जो मेल आपकी कोई काम की नहीं है वो जंक है। एक्चुअली ये प्रमोशनल मेल होती है, इसमें क्या है कि प्रमोशन के लिए दे धड़ाधड़ एक ही टाइप के मैसेज भेजते रहना, भेजते रहना, बार बार परेशान करते रहना, उन वाले में ये आता है। ये एक बात बताओ क्या सर, क्या इन स्पैम के अंदर कभी कोई टाइप का वायरस हो सकता है? देखो हर बार स्पैम में वायरस आए ये जरूरी नहीं है, लेकिन हाँ कभी कभी स्पैम में भी वायरस आ जाता है। जनरली वायरस स्पैम के साथ कई बार भेज भी देते हैं, बहुत बार ऐसा हो जाता है कभी कभी, लेकिन हाँ मतलब डेली नहीं होता है ये काम कि हर स्पैम के साथ ही कोई आपको वायरस आए। हाँ ये परेशान करने वाले होते हैं, अनवांटेड होते हैं, तुम्हें चाहिए तो होते नहीं है ये, है ना। ईमेल का फुल फॉर्म क्या है सर? ईमेल का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। पर डे आप कितने मेल कर सकते हो पर डे? तो पर डे जो है ना, एक दिन में हम लोग कितने मेल कर सकते हैं? पर डे हम 500 मेल कर सकते हैं, एक दिन में हम 500 मेल भेज सकते हैं। एट ए टाइम कितने मेल कर सकते हैं हम लोग? एट ए टाइम एक बार में जो है ना हम लोग टोटल 100 मेल भेज सकते हैं, मतलब 100 लोगों को मेल भेज सकते हैं। मेल फॉर्मेट क्या होता है? मेल फॉर्मेट में आता है तो टू आता है, टू का अंदर आप लोग लिखा करते हो एक्चुअली यूजर आईडी लिखा करते हो, इसको एम्प्टी नहीं छोड़ सकते, इसमें आप लोग एड्रेस लिखा करते हो, और किसका एड्रेस लिखते हो? जिसको मेल भेजना है ना उसका एड्रेस आप लिखने वाले हो, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है।
टू को कभी एम्प्टी नहीं छोड़ सकते आप लोग, टू के अंदर तो एड्रेस लिखना पड़ेगा ही पड़ेगा। एक आता है इसमें सीसी। सीसी का मतलब क्या होता है सर? सीसी का मतलब होता है कार्बन कॉपी होता है। आप किसी थर्ड पर्सन को मेल दिखाना चाहते हो, फॉर एग्जांपल आपने मेल मेरे को भेजा लेकिन साथ में किसी एक बंदे को दिखाना भी चाहते हो, देखो मैं उसको मेल कर रहा हूं, तो आप सीसी में उस बंदे का एड्रेस डाल दो तो उसको भी मतलब वहां से ऐसे मेल आएगी, उसके पास में मेल जाएगी जाएगी हमेशा, यूं समझ लो। इसके बाद में एक होता है बीसीसी। इसका मतलब होता है आपका क्या? इसका मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। और ब्लाइंड कार्बन कॉपी मतलब आप अपनी आइडेंटिटी को हाइड करते हैं ना, तो वो बीसीसी के अंदर आता है, ये ध्यान रखना आप लोग। इसके बाद में अगली बात आता है, टू है, सीसी है, बीसीसी है, उसके बाद में अगली बात आती है आपके पास इंपॉर्टेंट, इसमें सब्जेक्ट भी आता है एक आपका, ठीक है ना, सब्जेक्ट। और सब्जेक्ट में क्या लिखा करते हो आप लोग? सब्जेक्ट में लिखा करते हो आप लोग mail, T I T L E, mail title. Mail का टाइटल जो है ना वो किसमें लिखा करते हैं हम लोग? तो ये लिखा करते हैं हम लोग इसमें सब्जेक्ट में। एक इसमें होता है अटैचमेंट भी होता है डियर आपका, अटैचमेंट। अटैचमेंट का एक सिंबल होता है आपका ये वाला, इसको कहा करते हैं पेपर क्लिप, पेपर क्लिप। और इसमें आप कितना डेटा भेज सकते हो? 25 MB एट ए टाइम भेज सकते हो। अगर मोर देन 25 MB है, अगर 25 MB से ज़्यादा है तो क्या करना पड़ेगा? तो आप लोगों को ड्राइव लिंक भेजना पड़ेगा फिर, ठीक है ना, फिर ड्राइव का लिंक भेजना पड़ेगा। गुड आफ्टरनून बेटा। <clears throat> अगला सवाल, one gigabyte is equal to how many bytes? मेरे हिसाब से सब बच्चों को इसका आंसर आना चाहिए, नहीं आता तो मैं आज आपको एक पूरा टेबल बता देता हूँ, कंप्लीट एक चार्ट बताता हूँ, वो चार्ट याद कर लेना शुरू से लेके अंत तक का, कभी मत भूलना उसको आप लोग, हमेशा आपको याद रहना चाहिए। और जब जब वो सवाल आए तब तब उसको रिवाइज कर लेना। यूनिट का सवाल एक भी आपका गलत नहीं होगा, ये पक्की बात है, ठीक है ना, ध्यान से याद करना आप लोग इसको। सबसे पहला मैंने कहा है कि एक बिट होता है कंप्यूटर के लिए सबसे छोटा। बिट का मतलब होता है my dear आपका क्या, बाइनरी डिजिट होता है बिट का मतलब। और एक बिट को स्टोर करने के लिए डिवाइस जो होते हैं ना वो या तो फ्लिप फ्लॉप होते हैं या फिर हम लोग यूज करते हैं लैचेस का यूज करते हैं, ठीक है। दोनों ऑप्शन हो तो बहुत लगा देना, अदरवाइज तो फ्लिप फ्लॉप है ही। अच्छा, इसके अलावा अगर आप चार बिट को कलेक्ट करते हो तो बनता है एक निब्बल बनता है, एक निब्बल बनता है, या इसको आप लोग हाफ बाइट के नाम से भी जाना करते हैं, हाफ बाइट। आठ बिट को एक साथ में कलेक्ट करते हो तो क्या बनता है, दो, दो निब्बल बनता है आपका, ठीक है ना, दो, दो निब्बल बनता है आपका, या इसको एक बाइट के नाम से भी जाना करते हैं हम लोग। या इसके बाद में सोलह बिट एक साथ लेते हो तो क्या बनता है, एक वर्ड बनता है, सोलह बिट का आपका एक वर्ड बनता है, एक वर्ड। इसके बाद में एक हज़ार चौबीस बाइट जो होती है उसका क्या बनता है, उसका बनता है एक केबी बनता है, एक किलो बाइट। एक हज़ार चौबीस अगर किलो बाइट है तो क्या बनता है, एक एमबी मेगा बाइट, या इसको कहीं कहीं तुम्हें पेपरों में लिखा मिलेगा मिलियन बाइट्स के नाम से देखने को मिलेगा। एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में मिलियन बाइट है तो इसका क्या बनेगा, एक जीबी बनेगा। जीबी का मतलब गीगा बाइट, या कई कई जगह पे इसी को ही हम लोग क्या कह देते हैं, इसको हम लोग <clears throat> billion bytes के नाम से भी जाना करते हैं, बिलियन बाइट्स।
एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में बिलियन बाइट्स है या गीगाबाइट है तो इसका बनेगा एक टीबी बनेगा। इसको आप लोग टेराबाइट कहते हैं या इसको हम लोग जो है ना वो ट्रिलियन बाइट्स के नाम से भी जाना करते हैं, ठीक है ना। टेराबाइट या ट्रिलियन बाइट्स कहते हैं इसको हम लोग। एक हज़ार चौबीस अगर हम लोग जो है ना ट्रिलियन बाइट की बात करते हैं, ट्रिलियन बाइट टीबी, तो ट्रिलियन बाइट का क्या बनता है हमारे पास में यहाँ पे आ, इसका बनेगा एक पीबी बनेगा। पीबी का मतलब होता है आपके पास में यहाँ पे पेटाबाइट। एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास पेटाबाइट बनता है तो इसका क्या बनेगा, एक ईबी बनेगा, जिसको आप लोग एक्साबाइट के नाम से जाना करते हैं। एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में एक्साबाइट है तो इसका क्या बनेगा, एक जेड बी बनेगा। जेड बी का मतलब जीटाबाइट होता है। एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में जीटा बाइट है तो क्या बनेगा, एक वाई बी। वाई बी का मतलब होता है योटा बाइट होता है आपका, वाई बी का मतलब योटा बाइट है। एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में योटा बाइट है तो क्या बनेगा, एक बीबी बनेगा, इसका मतलब होता है आपका ब्रोंटो बाइट होता है। और एक हज़ार चौबीस अगर आपके पास में ब्रोंटो बाइट है तो इसका क्या बनेगा, एक जीबी स्टार होगा यहाँ पे लगा हुआ, इसका मतलब होता है आपका जियोप बाइट होता है, जियोप बाइट। ये यहाँ तक की चीजें याद कर लेना है डियर आपके यहाँ पे, ठीक है ना। <clears throat> हाँ अंकित बिल्कुल होगा। और इनको आप दो की पावर में भी लिखो तो भी मजा आएगा आपको। जैसे इसको कहते हो टू पावर जीरो, इसको two power two, two power two four, two power three eight हो गया, टू पावर फोर सिक्सटीन हो गया, ये होता है टू पावर टेन। अब टेन टेन का गैप चलेगा, two power twenty, two power thirty, two power forty, ठीक है। और ये टू पावर फिफ्टी, ये टू पावर सिक्सटी, ये टू पावर सेवेंटी, ये two power eighty, two power ninety, two power hundred. इनको तो आप टेन की पावर में भी दिखाओगे तो भी मजा आएगा आपको। जैसे ये टेन पावर थ्री होता है, ये टेन पावर सिक्स, ये टेन पावर नाइन, ये टेन पावर नाइन के बाद ट्वेल्व, ये टेन पावर फिफ्टीन, ये टेन पावर एटीन, ये टेन पावर ट्वेंटी वन, ये टेन पावर ट्वेंटी फोर, ये टेन ट्वेंटी वन, गड़बड़ कर दिया क्या, ट्वेंटी फोर है, एक टेन पावर ट्वेंटी सेवन है, हाँ, और ये टेन पावर थर्टी हो गया। अच्छा ये एक एक साथ ऊपर चले गए, हाँ। तो ऐसे है ये आपके दस की पावर तीस तक लास्ट में जाएंगे या दो की पावर सौ तक लास्ट में जाएंगे। तो इन सबको पूरे चार्ट को आप लोग जो है ना बहुत ढंग से याद कर लेना, काम के बहुत हैं ये वाले सारे के सारे आपके पेपर में जरूर काम आएंगे ये सब, ठीक है। चलो सर नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आएगा कि blanks is the process of dividing the disc into track and sector. किसी डिस्क को ट्रैक और सेक्टर में जब आप कन्वर्ट करते हो ना तो उस प्रोसेस को क्या कहा करते हो आप लोग, ये और समझ लो आप लोग। मान लेते हैं कि आपकी डिस्क है, सर्कुलर पाथ की कोई भी डिस्क है, ऐसे किसी डिस्क के अंदर ऐसे सर्कुलर से पाथ बने हुए हैं आपके, ऐसे किसी भी डिस्क के सर्कुलर पाथ को कहा करते हो आप लोग ट्रैक कहा करते हो, ट्रैक।
उन्हीं सर्कुलर पाथ के जब आप टुकड़े कर देते हो, फॉर एग्जांपल के लिए ये इस तरीके से पार्टीशन कर दिया आपने सर्कुलर पाथ के, इस तरीके से आपने पार्ट बना दिए, इनको कहते हो आप सेक्टर कहते हो सेक्टर। और साइज ऑफ सेक्टर क्या होता है सर जी? तो size of sector, size of sector अगर आपसे कोई पूछ ले तो वो होता है 512 बाइट होता है, 512 बाइट होता है साइज ऑफ सेक्टर, या इसको हाफ के बी भी कह दो तो चल जाएगा, हाफ के बी आपका। और इसके बाद में ग्रुप ऑफ सेक्टर, ठीक है ना, यहाँ मिलेगा बेटा PDF Sunil sir Testbook नाम के टेलीग्राम चैनल पे बताया था ना अभी। इसके बाद में अगर मैं ग्रुप ऑफ सेक्टर की बात करता हूँ, कई सारे सेक्टर में एक साथ मिला लेता हूँ, तो इसका बनेगा क्या, group of sector, group of sector, इनको बोला करते हैं आप लोग क्लस्टर बोलते हैं, क्लस्टर, इनको क्लस्टर कहते हो। और ये जो सारा काम मैंने किया है ना, इसको कहते हो फॉर्मेटिंग। यही होता है डिस्क फॉर्मेटिंग। किसी भी डिस्क को ट्रैक में, सेक्टर में, क्लस्टर में बदलना, ये फॉर्मेटिंग कहलाता है, ध्यान रख लेना। इसको फॉर्मेटिंग के नाम से जानते हो आप लोग, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आप लोग जरूर याद रखना बच्चा। और अब ये वाला पर्टिकुलर क्वेश्चन मैं आपके होमवर्क के लिए छोड़ के जा रहा हूँ। कल दोपहर में 3 बजे फिर से मिलूंगा आपको मैं, 3 P M to 4 P M। अब आपको ये डेली क्लास देखने को मिलेगी, तो ज़रूर कल दोपहर में सही 3 बजे आ जाना आप लोग। इस क्लास का पीडीएफ लेना हो तो आप मुझे यहाँ पे ज्वाइन कर लेना, सुनील सर टेक्स्ट बुक। क्लास का लिंक भी क्लास से सही 15 मिनट पहले आपको यहाँ मिल जाएगा। कोई भी कोर्स आपको टेक्स्ट बुक पे लेना हो तो SUNILB Coupon Code लगाना, आप मेरी कंप्लीट थ्योरी की क्लासेस देख सकते हो टेक्स्ट बुक Supercoaching पे। ये RRB technician grade 1 signal का पे-, अ, जो बैच है उसमें चल रहा है। मेरी थ्योरी की क्लास आपको दोपहर 12 से 1:30 बजे के बीच में मिल जाएगी, आप थ्योरी क्लास ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अप्लाई कूपन पे क्लिक करोगे, SUNILB कोड लगाओगे, अप्लाई करते ही आपको ये बैच भी मिल जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, अपना ख्याल जरूर रखना। ये वाला पर्टिकुलर सेशन कैसा लगा इसका फीडबैक जरूर देना, वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। शुक्रिया आपका बहुत बहुत सेशन में आने के लिए, एंड राधे राधे आप सभी को मेरी साइड से शुक्रिया।